Hello friend, welcome to channel Pharmacy Dictionary. Medicine review की सीरीज में आपका स्वागत है। आज इस सीरीज में हम बात करने वाले हैं एक ऐसे प्रोडक्ट का जो कि हाइपर एसिडिटी के सिचुएशन को या फिर अल्सर के सिचुएशन को या फिर के सिचुएशन को मैनेज करने के लिए यूज कर सकता है। ट्रीट का वर्ड मैं यूज नहीं कर रहा क्योंकि बहुत मुश्किल है इसको परमानेंट ट्रीट कर पाना। हाँ, उसकी सीवियरिटी को अपन कम कर सकते हैं या उसके नॉर्मल वैल्यू को आसपास मेंटेन कर सकते हैं। इससे पहले कि मैं आज आपके ड्रग के बारे में बात करना शुरू करूं, कौन सा ड्रग है, कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट है, बेसिक बातें हमेशा की तरह करना शुरू करता हूं। आखिर हाइपर सिक्रीशन होता क्या है, हाइपर एसिडिटी होता क्या है, अल्सर क्या होता है, होता क्या है और होता क्यों है, तो आप प्रॉब्लम को समझ जाओगे। मैं शुरू से शुरू करता हूं सरल चीजों से। देखिए, सबसे पहले हम बात करते हैं हाइपर एसिडिटी की। शुरुआत तो वहीं से लगभग होगी। हाइपर एसिडिटी में दो शब्द है, पहला है हाइपर और दूसरा है एसिडिटी। हाइपर का मतलब होता है ज्यादा। अगर कभी भी आपको ये वर्ड सुन रहे हो हाइपर एसिडिटी, हाइपर टेंशन, तो इसका मतलब है कि उस पर्टिकुलर प्रॉब्लम का लेवल ज्यादा हो गया है। हाइपर मतलब ज्यादा, और अभी मैंने यूज किया एसिडिटी, तो ये तो कॉमन वर्ड है, समझते होगे। जब कभी भी आप कुछ समोसा भूख में खा लेते हो या कोई मिर्ची वाली चीजें खा लेते हो, थोड़ी देर बाद आपको जलन का एहसास होता है, पेट में ऐसा लगता है कि अजीब टाइप की जलन हो रही है। आप कई बार को चेस्ट बर्न, हार्ट बर्न भी बोलते हो, लेकिन वो हार्ट नहीं बर्न होता, वो एक्चुअली में एसिडिटी का रिफ्लक्स आ रहा होता है। तो कुल मिला के जलन का एहसास होता है, गैस का एहसास होता है। फिर आप इनो वगैरह, जेलोसिल वगैरह यूज करते हो, तो वो वहां पे एसिडिटी का मतलब है कि एसिड का बनना, लेकिन नॉट नॉर्मल, नॉट ऑप्टिमम, सही मात्रा में नहीं। क्यों? क्योंकि मैंने पहले वर्ड लगा दिया हाइपर, इसका मतलब है हाइपर एसिडिटी, एसिड का लेवल जितना बनना चाहिए उससे ज्यादा बन रहा है। अब दूसरा पॉइंट कि एसिड की जरूरत क्या है, <clears throat> एसिड क्या काम करता है। अब कुछ भी खाते हो, दाल चावल रोटी सब्जी पिज्जा बर्गर चाउमीन, खाना अच्छा हो बुरा हो कैसा भी हो, अगर वो खाना आपके पेट में गया तो उसको पचाना तो पड़ेगा ही। इसको पचाने के लिए आपकी बॉडी का एक पर्टिकुलर पार्ट जिसे हम पराइटल सेल कहते हैं, एसिड सिक्रीट करना स्टार्ट करता है। ये एसिड है डाइजेस्टिव जूस, जिसे हम हाइड्रोक्लोरिक एसिड भी कहते हैं। ये एसिड जाकर के खाने को पचाता है। लेकिन अगर कोई भी व्यक्ति रोजाना रोजाना रोज रोज मैक्सिमम अमाउंट में इस तरह से स्पाइसी चीजों को, मसाले मिर्च वाली चीजों को कंज्यूम करना स्टार्ट कर दे, तो एसिडिटी का लेवल बढ़ने लगता है। और भी कई कारण होते हैं, जैसे आपके माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी इसमें रिस्पॉन्सिबल होता है, H bacteria, H pylori bacteria जिसको हम लोग बोलते हैं, वो भी रिस्पॉन्सिबल होता है। तो कारण पे कोई मत जाइए, कारण कोई भी हो सकता है। असली में अगर आपका प्रॉब्लम ये है <clears throat> कि एसिडिटी बढ़ रही है तो आपको प्रॉब्लम जाएगा। अब ये जब एसिड ज्यादा बनेगा, काफी लंबे समय तक बनेगा, तो डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आपके आएगा स्टमक के इनसाइड वेल पे, और उससे फिर आपको धीरे धीरे रप्चर होने लगेगा, एरोजन होने लगेगा और वो बन जाएगा अल्सर, छाले पड़ जाएंगे, मुंह पे नहीं पेट पे, तो फिर आपको प्रॉब्लम में डाल सकता है। इस तरीके से वो अल्सर होता है। और आगे अगर आपके पास स्फिंक्टर प्रॉब्लम हो गया, गैस्ट्रो रिफ्लक्स इसोफेगल डिजीज, यानी कि जब एसिड ऊपर आने लगेगा तो आपके इसोफेगल पार्ट में भी प्रॉब्लम होगी, तब भी जाके प्रॉब्लम होगा। तो ओवरऑल तरीके से आपको प्रॉब्लम हो किस ले रही है, क्योंकि एसिड ज्यादा बन रहा है और एसिड का सिक्रेशन ज्यादा हो रहा है आपके पैराइटल सेल से। इसी सिक्रेशन को हमको मैनेज करना है। तो इसके दो तरीके होते हैं, या तो सिक्रेशन को इनहिबिट कर दो एंटी सिक्रेटरी ड्रग दे करके, या जो सिक्रेशन ऑलरेडी सिक्रेट हो चुका है उसको न्यूट्रल कर दो एंटासिड दे करके। यहां पे जो आज मैं ड्रग कर यूज कर रहा हूं बताने के लिए, इसका ब्रांड नेम है Pantalsar IV. इसके अंदर एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है? इसके अंदर एक्टिव कॉन्स्टिट्यूएंट है पेंटोप्राजोल, और ये इंजेक्शन के फॉर्म में है। और ये जो है वो एंटी सिक्रेटरी ड्रग को बिलोंग करता है, यानी कि ये सिक्रेशन को ही रोक देता है। और इसको रोकने के पीछे इसका मैकेनिज्म एक्शन क्या है, वो है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर। हमारे सेल्स पे H plus K plus ATPase काम करता रहता है, जो पंपिंग करते रहता है इन आयंस को एक्सचेंज में, और वहां पे H प्लस रिलीज होता है जो कि आगे जाकर के Cl माइनस से जुड़ जाता है और HCl बन जाता है। इससे एसिड बनता है। एसिड का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था शुरू में ही HCl। तो इस तरीके से ज्यादा मात्रा में H बनेगा तो ज्यादा मात्रा में Cl के साथ अटैचमेंट होगा तो ज्यादा मात्रा में HCl बनेगा, और यही फिर हाइपर एसिडिटी बनने लगेगी। आपका जो आपका ड्रग है आपका ये है पेंटोप्राजोल, जो कि एग्जांपल है प्रोटॉन पंप इनहिबिटर का। तो ये पेंटोप्राजोल इसी प्रोटॉन पंप को इनहिबिट करता है और इसे हम H प्लस आयन पंप भी बोलते हैं। तो उसको वो कम कर देता है, जिससे availability to combine with Cl minus वो कम होते जाता है, और इस तरीके से आगे एसिड का सिक्रेशन जो है वो कम होता है, क्योंकि बनता ही कम है, और ये ड्रग इस तरीके से काम करता है। अल्सर की प्रॉब्लम को सबसे सिंपल तरीके से मैनेज अगर आपको करना है तो आपको आपकी लाइफस्टाइल पर ध्यान देना है। अगर ये प्रॉब्लम एच पाइलोरी की वजह से नहीं है, इसका मतलब है कि आपके डाइट की वजह से। स्ट्रेस कम लीजिए, जी हाँ बिल्कुल सही सुना, स्ट्रेस इंड्यूस अल्सर भी होता है, तो स्ट्रेस कम लीजिए। जंक फूड, स्पाइसी फूड, मसाले फूड को कम से कम यूज कीजिए। जो अच्छे फ्रूट्स हैं, ग्रीन हरे लीफी वेजिटेबल्स हैं, उनको आपको यूज कर लेना चाहिए। इससे आपका जो प्रोटेक्शन लेयर है वो काफी अच्छा होता है। अल्सर के लिए बनाना और एग योक अच्छा रिकमेंड किया गया है, तो अगर आप बनाना भी खाते हैं, if you have not having diabetes और एनी allergic with बनाना, तो आप बनाना यूज कर सकते हैं। जो लीफी वेजिटेबल्स हैं उनको भी आप यूज कर सकते हैं, क्योंकि जो आप मीट वगैरह यूज करोगे, नॉनवेज वगैरह आप यूज करोगे, तो उनको डाइजेस्ट करने के लिए बहुत अधिक मात्रा में एसिड की जरूरत पड़ती है, और उसी एसिड की कमी को पूरा करने के लिए ज्यादा सिक्रेशन होता है, और ज्यादा सिक्रेशन लंबे समय तक लगातार करवाया जाए तो हाइपर एसिडिटी बन सकती है। ये कुछ एक कॉमन है, बेसिक कॉमन है, और भी कई कारण है। बहुत नया कारण जो समझ में आया बाद में रिसर्च के बाद, वह है आपका एच पाइलोरी, जिसके ऊपर नोबेल प्राइज भी मिला हुआ था उनको। तो ये ड्रग इस तरीके से काम करता है। चूंकि मैंने कहा कि ये एक टैबलेट तो है नहीं, ये आईवी है, यानी कि इसको इंट्रावेनस रूट से दिया जाएगा। तो इसके अंदर है क्या, इस बॉक्स के अंदर आपको क्या क्या मिलेगा? इस बॉक्स के अंदर आपको मिलेगा lyophilised powder for intravenous injection, और साथ में आपको सलाइन का थोड़ा सा वाटर फॉर इंजेक्शन जैसा सब्सटेंस मिलेगा। तो यहां पे पाउडर फॉर्म में आपका ड्रग है, यानी कि ये रेडी टू यूज नहीं है बाकी एम्प्यूल के जैसे। यहां पे अगर आप देखेंगे तो मैं आपको दिखाता हूं, पहले भी मैंने बताया, एक शीशी है और इस शीशी में आपको ड्राई पाउडर दिख रहा है। इसके साथ साथ आपको एक डब्ल्यू एफ आई भी मिल रहा है, ये देखिए, ये water for injection with saline है। तो इसको आपको रिकॉन्स्टिट्यूट करना है, यानी कि दिए गए क्वांटिटी के अकॉर्डिंगली आपको ये जो पानी है इसको उसमें इंजेक्ट करना है और अच्छे से शेक करना है, पूरी तरह से डिसॉल्व करना है उस पाउडर को, और उसके बाद आईवी देना है आपके डॉक्टर की सलाह पे।
अगर आप इसे शेक करते हो और आप देखते हो कि बॉटल में कोई ग्रिटी पार्टिकल्स रह जाते हैं तो कृपया उसे यूज मत करिएगा, उसे डिस्कार्ड कर दीजिए, उसके बाद दूसरा कोई आप यूज करिए, क्योंकि ये आईवी जाने वाला है। आईवी यानी कि पैरेंटरल रूट। पैरेंटरल रूट एक ऐसा रूट है जिसमें ड्रग इमीडिएटली काम करता है। अगर आप ओरल रूट से लेंगे तो वो मुंह से आपके इसोफेगस से होता है, वो पेट में पहुंचेगा, जहां पे वो टूटेगा, घुलेगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाएगा, वहां से एब्जॉर्ब होगा, फिर जाकर के आपके ब्लड में पहुंचने के बाद वो काम करेगा, तो टाइम लगेगा ही लगेगा। लेकिन कोई भी ड्रग अगर आप आईवी में देते हो तो सीधे ब्लड में देते हो, तो फाइनल डेस्टिनेशन वो वहीं पे पहुंच गया। मतलब मान लो कि आपको दिल्ली से मुंबई जाना है तो वाया ट्रेन जाओगे तो टाइम लगेगा, वाया बस जाओगे तो और टाइम लगेगा, लेकिन एक चार्टर्ड प्लेन ले लेते हो तो सीधा डायरेक्ट वहां जाएगा, तो टाइम तो उसी में कम लगेगा। तो यहां पे आईवी एक प्रकार से चार्टर्ड प्लेन समझ लो, जो डायरेक्टली आपके उस जगह पे पहुंचा देता है जहां पे असल में उसको जाना है। उसके बाद वो इमीडिएटली काम करना स्टार्ट कर देता है। तो इस तरीके से आईवी का एडवांटेज आप देख सकते हो। एडवांटेज यही है और यही इसका डिसएडवांटेज है, क्योंकि अगर ग्रिटी पार्टिकल्स या कोई और अनवांटेड चीजें आपके आईवी रूट के थ्रू चली गई तो उनको वापस से निकालना it's not will be easy, ये डिफिकल्ट टास्क हो सकता है। इसीलिए इनको कंप्लीट स्टेरलाइज कंडीशन में मेंटेन करके रखा जाता है, जिनको हम पेरेंटल रूट से देते हैं, चाहे आईवी हो चाहे आईएम हो, ये शुड बी स्टेरलाइज। तो ये रहा हमारा आज का छोटा सा इंफॉर्मेटिव वीडियो। इंफॉर्मेटिव है कि नहीं है ये तो आप बताएंगे अगर आप इस वीडियो के लास्ट तक बने हुए होंगे तो। तो आज के वीडियो के लिए इतना ही। Thank you so much watching this video. नमस्कार, टेक केयर।